किसान भाइयों, आज के वीडियो में एक ऐसे kitnashak के बारे में बताऊंगा जो किसानों की सबसे बड़ी सरदर्द और परेशानी यानी white fly को चुटकी में ख़त्म कर सकता है। एक भी white fly यानी सफ़ेद मक्खी इस kitnashak के स्प्रे करने के बाद नहीं बचता है। और तो और कुछ दूसरे sucking pest यानी रसचूसक कीट भी इस kitnashak के इस्तेमाल से कंट्रोल हो जाते हैं। ये kitnashak अभी मार्केट में नया नया आया है और इसका रिजल्ट भी बहुत ही अच्छा देखने को मिल रहा है। इस kitnashak का मार्केट नेम है pyclome insecticide और इस pyclome insecticide को मार्केट में लाया है सुमिटोमो कंपनी ने, जो एक बहुत बड़ी कंपनी है और इस कंपनी को हर किसान जानते हैं। और मुझे पूरा विश्वास है कि आपने भी इस कंपनी का कोई ना कोई प्रोडक्ट कभी ना कभी इस्तेमाल किया होगा। और यही कारण है कि सुमितोमो जैसी कंपनी जब भी मार्केट में कुछ नया लाता है तो किसानों के बीच उत्सुकता बढ़ जाती है। और इस बार कंपनी ने मार्केट में लाया है pyclome insecticide, जो white fly जैसे रसचूसक कीटों को कंट्रोल करने के लिए रामबाण साबित हो रहा है। इसीलिए आज के इस वीडियो में इस kitnashak की पूरी जानकारी दूंगा। इसकी टेक्निकल क्या है, इसका मोड ऑफ एक्शन क्या है, ये कौन-कौन से कीटों को कंट्रोल कर सकता है, कौन-कौन से फसलों में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो, इसको इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है, क्या सावधानी रखनी होगी, उसके अलावा इसकी सही मात्रा यानी डोज क्या है, सही कीमत क्या है, सब कुछ आपको इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल में बताने वाला हूँ। और वीडियो के अंत में इस kitnashak के साथ सही कॉम्बिनेशन क्या हो सकता है मेरे हिसाब से, वो भी आपको बताऊंगा, जो आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा देगा। इसीलिए वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिए ताकि आपको सही और सटीक जानकारी मिल पाए। तो किसान भाइयों, सबसे पहले जानते हैं इस kitnashak का टेक्निकल कॉम्पोजिशन क्या है। तो किसान भाइयों, इसमें आपको दो टेक्निकल देखने को मिलेगा। पहला है क्लोथियानिदिन तीन दशमलव पाँच परसेंट और दूसरा है पायरीप्रोक्सीफेन आठ परसेंट। और ये आपको एससी फॉर्म में मिलेगा, मतलब सस्पेंशन कॉन्सेंट्रेट। अब अगर बात करें कि इसका इस्तेमाल हम कौन से स्टेज और कौन से फसलों सब्जियों में कर सकते हैं, तो आप इसका इस्तेमाल सभी प्रकार के फसलों सब्जियों में बेझिझक कर सकते हो। लेकिन कंपनी का कहना यह है कि ब्रिंजल यानी बैगन और कपास यानी कॉटन में ये सबसे ज़्यादा इफेक्टिव है। बाकी आप दूसरे फसलों सब्जियों में भी इसका इस्तेमाल बेझिझक कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और इस kitnashak का इस्तेमाल आप पौधे के किसी भी स्टेज में कर सकते हो, लेकिन एज पर कंपनी रिकमेंडेशन यानी कंपनी का कहना यह है कि जब कीटों का अटैक का संभावना हो या कीटों का अटैक हो चुका हो, तब अगर आप इसका स्प्रे करते हैं तो आपको सबसे अच्छा रिजल्ट मिलेगा और बेटर रिजल्ट मिलेगा। अब बात करते हैं कि ये कौन-कौन से कीटों को आसानी से कंट्रोल कर लेता है। तो किसान भाइयों, ये white fly, एफिड और jassids को बहुत ही आसानी से कंट्रोल कर लेता है और लंबे समय तक कंट्रोल करके रखता है। और ये कीटों की लाइफ साइकिल के चारों स्टेज में कीटों को कंट्रोल कर सकता है, चाहे लार्वा की स्टेज हो, चाहे अंडे की स्टेज हो, चाहे पुपा की स्टेज हो या फिर चाहे अडल्ट स्टेज में हो, ये बहुत ही आसानी से कंट्रोल कर लेता है चारों स्टेज में कीटों को। और सबसे अच्छी बात तो ये है कि इसमें ट्रांसलेमिनर एक्शन भी है, जिससे ये पत्तों के नीचे छुपे हुए छोटे-छोटे रसचूसक कीटों को भी आसानी से कंट्रोल कर लेता है। और इसके स्प्रे से आपके पौधे भी हरे भरे और स्वस्थ हो जाएंगे, क्योंकि इसमें फाइटोटॉनिक एक्शन भी मौजूद है।
अब इस kitnashak की सही कॉम्बिनेशन और सही डोज क्या होगी ये कहने से पहले कहना चाहूँगा कि यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाली बेल की घंटी भी दबा लीजिए ताकि इसी तरह के खेती से जुड़ी वीडियोज़ आपको मिलती रहे। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करके बताइए और आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव हो तो वो भी नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अब वीडियो में वापस आते हैं और बात करते हैं इस kitnashak की सही डोज क्या है, आपको क्या डोज रखनी है। तो किसान भाइयों, आपको एक एकड़ में 200 लीटर पानी में 500 से 600 ml pyclome insecticide घोल के अच्छे से स्प्रे करना होगा अच्छे रिजल्ट के लिए। और अगर आप प्रति टंकी के हिसाब से बात करें तो 15 लीटर की जो पानी की टंकी आती है उसमें आपको 40 से 45 ml pyclome insecticide घोल के स्प्रे करना होगा अच्छे रिजल्ट के लिए। लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा कि जब भी आप इसका स्प्रे करेंगे तो या तो शाम को स्प्रे करिए या फिर सुबह को स्प्रे करिए, दोपहर को धूप में स्प्रे इसका ना करें और टंकी को अच्छे से धो के साफ पानी, स्वच्छ पानी में इस kitnashak को घोल के स्प्रे करिएगा। अब अगर बात करें कि इस kitnashak का कॉम्बिनेशन किसी दूसरे फंगिसाइड या kitnashak के साथ कर सकते हैं कि नहीं, अगर करेंगे तो बेस्ट कॉम्बिनेशन क्या होगा, तो मैं कहना चाहूँगा कि किसी भी फंगिसाइड के साथ इस kitnashak का कॉम्बिनेशन ना करें। और रही बात kitnashak की, तो जिस किसी भी kitnashak का कॉम्बिनेशन आप इस pyclome insecticide के साथ करना चाहते हैं उस kitnashak को इस pyclome kitnashak के साथ अलग से एक बर्तन में घोल के थोड़ी देर वेट करें और फिर देखें अगर वो घोल दूध की तरह फट जाए तो वो घोल स्प्रे कॉम्बिनेशन में नहीं चलेगा और अगर वो घोल नॉर्मल रहती है तो वो कॉम्बिनेशन आप कर सकते हैं, बेझिझक कर सकते हैं। बाकी कंपनी का कहना है कि ये kitnashak अकेला इतना सक्षम है कि ये white fly, एफिड और jassids को पूरी तरह से कंट्रोल कर सकता है, किसी दूसरे kitnashak को मिला के स्प्रे करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसीलिए मैं भी कहना चाहूँगा कि अगर बहुत ज़रूरी हो या किसी दूसरे कीट का अटैक आपके फसलों सब्जियों में हुआ है तभी आप इस kitnashak का कॉम्बिनेशन करने के बारे में सोचें, वरना आप इसका सिंगल ही स्प्रे करें। ये सक्षम है white fly, एफिड और jassids को कंट्रोल करने के लिए। अब अगर इस kitnashak की पैकिंग साइज़ के बारे में बात करें तो किसान भाइयों, ये kitnashak आपको 100 एम एल, ढाई सौ एम एल, पाँच सौ एम एल और 1 लीटर की पैकिंग साइज़ में मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। और इसकी 100 एम एल का एक पैक आपको मार्केट में 200 से 250 रुपये तक में मिल जाएगा। इसकी कीमत थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है, आपके वहाँ इसकी कीमत कितनी है ये आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपने इस kitnashak का अपने किसी भी फसलों सब्जियों में इस्तेमाल किया है तो आपको कैसा रिजल्ट मिला वो भी नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए, इससे दूसरे किसानों को भी मदद मिलेगा। अब जिन्होंने इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखा उनके लिए एक टिप है, एक बोनस है, और वो ये है कि आप इस kitnashak की ताकत, इसकी क्षमता, इसकी पावर बढ़ा सकते हैं, जिससे ये kitnashak आपके फसलों सब्जियों को लंबे समय तक कीटों से बचा के रखेगा। साथ ही ये बहुत सारे वायरस और दूसरे कीटों से भी आपके फसलों को बचा के रख सकता है। और ये कैसे होगा, ये आप कैसे करेंगे, तो इसके लिए आपको सिंपली Neem Oil लेना है, कम से कम दस हज़ार पी पी एम वाला, और इस kitnashak के साथ मिला के स्प्रे करना होगा। और ये Neem Oil पूरी तरह से ऑर्गेनिक है, इसीलिए घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप इस Neem Oil का कॉम्बिनेशन किसी भी फंगिसाइड, किसी भी kitnashak के साथ कर सकते हैं और बेझिझक कर सकते हैं। और ये Neem Oil अगर आपके नज़दीकी दुकानों में ना मिले तो इसकी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप चाहे तो वहाँ से सीधा ऑनलाइन अमेज़न से ख़रीद सकते हैं।
और इस Neem Oil का डोज आपको दो एम एल रखना है प्रति एक लीटर के पानी के हिसाब से अच्छे रिजल्ट के लिए। और यदि आप ऐसा कर पाते हैं तो 99% चांस है कि आपके फसलों सब्जियों को white fly, aphid, jassids और साथ ही बहुत सारे रस चूसक कीटों से छुटकारा मिल जाएगा। और अगर आपके फसलों में थ्रिप्स का अटैक हुआ है या आप अपने फसलों सब्जियों को थ्रिप्स के अटैक से बचा के रखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो पे क्लिक करिए। इस वीडियो में मैंने अच्छे से समझाया है कैसे थ्रिप्स को कंट्रोल करना है, साथ ही ये भी बताया है कि अपने फसलों सब्जियों को थ्रिप्स के अटैक से कैसे बचा के रखना है। मिलेंगे इसी वीडियो में।